पाम तेल की बढ़ सकती है मांग। दरअसल मलेशिया को उम्मीद है कि भारत सरकार द्वारा खाद्य तेलों पर बुनियादी आयात शुल्क में की गई 20 प्रतिशत की बढ़ोतरी के बावजूद वहां पाम तेल की अच्छी मात्रा का आयात जारी रहेगा। मलेशिया के प्लांटेशन एंड कमोडिटीज मंत्री ने कहा है कि भारत दुनिया का वनस्पति तेलों का सबसे प्रमुख खरीदार देश है और वहां पाम तेल के आयात की आवश्यकता बरकरार रहेगी। इसमें कोई मुद्दा नहीं है। पाम तेल की मांग बेहतर बनी हुई। वही देखा जाए तो पाम तेल का दाम बढ़कर चार हजार रिंगिट प्रति टन से ऊपर पहुंच गया है, लेकिन फिर भी इसकी मांग में कमी नहीं आई है। कुआलालंपुर स्थित Bursa Malaysia derivatives BMD exchange में जनवरी 2025 की डिलीवरी के लिए crude पाम तेल सीपीओ का बेंचमार्क वायदा मूल्य बढ़कर 4,226 रिंगिट प्रति टन पर पहुंच गए। प्लांटेशन मंत्री के अनुसार चालू वर्ष के दौरान अब तक की स्थिति को देखते हुए मलेशिया में पाम तेल का कुल उत्पादन बढ़कर 190 लाख टन से ऊपर पहुंच जाने का अनुमान है, जो वर्ष 2000 के बाद का सबसे ऊंचा उत्पादन होगा। जनवरी से अगस्त 2024 के आठ महीनों के दौरान मलेशिया में करीब 126 लाख टन पाम तेल का उत्पादन हुआ, जो पिछले साल की समान अवधि के उत्पादन से 10.2 प्रतिशत अधिक रहा। मंत्री महोदय के मुताबिक सरकार की स्थिर एवं निश्चित नीतियों तथा प्रमुख चुनौतियों को दूर करने के संकल्प के कारण पाम तेल के उत्पादन में बढ़ोतरी का सिलसिला जारी है। श्रमिकों की समस्या को भी काफी हद तक दूर कर दिया गया है। Bureau report, Market Times TV.